So hello everyone and welcome back to another video. So तुम लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे जहां पर तुम लोग कह रहे थे कि यार top five season one beys के बारे में बताओ, तो इसलिए आज की इस वीडियो में मैं तुम सभी लोगों को बताने वाला हूं टॉप फाइव ऐसे सीजन वन बेस के बारे में जो कि लाइक सबसे ज़्यादा पावरफुल थे एंड जो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट थे। एंड इस वीडियो में मैंने सभी बेब्लेड्स को इस बेस पर रैंक किया है कि उनका स्टॉक कॉम्बो में उनकी परफॉर्मेंस कैसी है। इसका मतलब कि क्या वो अपने स्टॉक कॉम्बो में मतलब मोस्ट ऑफ बेस को हरा देते हैं एंड जो भी ऐसे टॉप फाइव बेस होंगे जो कि लाइक सबसे ज़्यादा पावरफुल होंगे एंड अपने स्टॉक कॉम्बो में सभी बेस को हरा देंगे, वही इस वीडियो में रैंक करेंगे। तो अब जब मैंने तुम्हें इन सभी चीज़ों के बारे में बता दिया है तो चलो अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सो, अब जो number one season one bey है या कहूँ जो सबसे ज़्यादा पावरफुल सीजन वन का बे है उसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। बट अभी बात कर लेते हैं फिफ्थ प्लेस के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट सीजन वन बे के बारे में, क्योंकि ये है क्वाड क्वाड सिकोलो। सो अभी से मैंने फिफ्थ प्लेस पर इसलिए रैंक किया है क्योंकि उस टाइम पर सभी टीथ उतने ज़्यादा अच्छे नहीं होते थे, मतलब तुम कह सकते हो सभी बेस के टीथ नॉर्मल ही होते थे, बस तुम्हारी लेयर की शेप मैटर करती थी कि मतलब अगर तुम्हारी लेयर में ज़्यादा बड़े बड़े ब्लेड्स लगे हुए हैं तो वो ज़्यादा टकराएगा एंड इसके बर्स्ट होने का चांस ज़्यादा रहेगा। तो इसकी लेयर की शेप भी डिसेंट सी है। बट जो मेन रीजन है कि क्यों ये फिफ्थ प्लेस पर रैंक करता है वो है इसकी डिस्क। मैं बात कर रहा हूँ जरैक डिस्क के बारे में कि उस टाइम पर ये डिस्क काफ़ी ज़्यादा हैवी थी, प्लस जो प्रेस ड्राइवर है इसका वो उस टाइम पे मैं कहूँगा नॉर्मली था, तो इसकी जो डिस्क है उसकी वजह से मैंने इसे फिफ्थ प्लेस पर रैंक किया है। एंड अगर मैं सच बोलूँ तो उस टाइम पर यानी कि सीजन वन के टाइम पर जितने भी बेस थे वो सभी ऐसे नॉर्मल टाइप के थे, मतलब ऐसा नहीं था कि कोई एक ही डोमिनेटिंग बे होगा जो कि सभी बेस को हरा देगा, नहीं ऐसा नहीं था। कुछ बेस के स्टॉक कॉम्बो थोड़े से ज़्यादा अच्छे थे जिसकी वजह से उनके जीतने के चांसेस बढ़ जाते थे। इसका ये मतलब नहीं था कि वो लाइक हर बार ही जीतेंगे। तो तुम इस रैंकिंग को ज़्यादा सीरियसली मत लेना क्योंकि उस टाइम पर सभी बेस काफ़ी ज़्यादा बैलेंस्ड टाइप के आते थे। सो, इसलिए चलो अब बात कर लेते हैं फोर्थ प्लेस के सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट सीजन वन बे के बारे में, क्योंकि ये है जायंट गाया। एंड मैं जानता हूं कि इसका नाम काफ़ी ज़्यादा अजीब है, बट मैंने इसे फोर्थ प्लेस पर इसलिए रैंक किया क्योंकि जो इसकी लेयर के टीथ हैं वो लाइक सच में काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, लाइक सीरियसली बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। बट जो इसकी लेयर की ओवरऑल शेप है वो देखने में तो सर्कल जैसी ही लगती है, बट इसमें बहुत सारे कॉन्टैक्ट पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से बर्स्ट होने का खतरा थोड़ा सा ज़्यादा रहता है इसमें। बट जो इसकी बाकी चीज़ें हैं वो लाइक सच में काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं। इसकी डिस्क अगेन मैं कहूँगा डिसेंट सी है, बट जो इसका ड्राइवर है फ्यूजन वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा था उस टाइम पर। तो इसलिए चलो अब बात कर लेते हैं थर्ड प्लेस के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट सीजन वन बे के बारे में, क्योंकि ये है एसिड अनुबिस। अब अगर तुम लोगों को ये नहीं पता इस बे को ओन कौन करता है तो एनिमे में इसे अखीरा नाम का बंदा ओन करता है। सो अब इसे मैंने थर्ड प्लेस पर इसलिए रैंक किया है क्योंकि पहले तो इसकी लेयर की शेप देखो लाइक काफी ज्यादा राउंडेड है, जिसकी वजह से पहले तो इसे आउटस्पिन करना लाइक बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है। बट जो इसके लेयर के टीथ है वो काफी ज्यादा बेकार है, प्लस जो इसकी डिस्क है अगेन काफी डिसेंट सी है। बट जो ऑर्बिट ड्राइवर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो लेयर की ओवरऑल शेप एंड अच्छे खासे ड्राइवर की वजह से मैंने इसे थर्ड प्लेस पर रैंक किया है। सो इसलिए चलो अब बात कर लेते हैं सेकंड प्लेस के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट सीजन वन बे के बारे में, क्योंकि ये है डार्क डेथ साइथर। सो इसे मैंने सेकंड प्लेस पर इसलिए रैंक किया है क्योंकि जो इसकी तीनों चीजें हैं यानी कि लेयर, डिस्क, ड्राइवर, वो तीनों ही चीजें काफी ज्यादा अच्छी हैं। पहले तो इसकी लेयर की शेप देखो, मतलब इसमें तुम देख सकते हो सिर्फ चार ही कॉन्टैक्ट पॉइंट्स है, बाकी ये पूरी शेप राउंडेड है। एंड ये लेयर की शेप इतनी ज्यादा अच्छी थी कि उस टाइम पर डब्ल्यू बी ओ यानी कि वर्ल्ड बेब्लेड ऑर्गेनाइजेशन के टूर्नामेंट्स में इस लेयर को बैन कर दिया गया था। मतलब जहां पर भी उनका फॉर्मेट चलता था कि मतलब ये ड्राइवर यूज हो सकता है, ये ड्राइवर यूज नहीं हो सकता, उस फॉर्मेट में यानी कि डब्ल्यू बी ओ फॉर्मेट में इस लेयर को बैन कर दिया गया था क्योंकि ये लेयर इतनी ज़्यादा अच्छी थी। मतलब अगर तुम्हें इसे अटैक करना है तो वो काफ़ी अच्छी तरीके से हो जाएगा क्योंकि इसकी लेयर इतनी ज़्यादा रिकॉइल टाइप की नहीं है, मतलब काफ़ी ज़्यादा ऐसे कांटे लगे हुए हैं या काफ़ी बड़े बड़े ब्लेड्स लगे हुए हैं, ऐसा नहीं है। मतलब चार ही मेन कॉन्टैक्ट पॉइंट है, बाकी पूरी लेयर राउंड है, मतलब बिल्कुल ही राउंड है, कोई भी ऐसे हल्के फुल्के डिजाइन के तौर पर भी कुछ नहीं लगा, बिल्कुल राउंड शेप है जिसकी वजह से ये लेयर काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाती है। प्लस इसके टीथ काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं एंड अगेन डिस्क मैं कहूँगा डिसेंट सी है। प्लस जो इसका जैगी ड्राइवर है वो अच्छा खासा अटैक यानी कि फ्लावर पैटर्न तो तुम्हें दे ही सकता है, प्लस उसका स्टेमिना भी काफी ज्यादा है। तो इन सभी चीजों की वजह से Dark Death Scyther clearly second place तो डिजर्व करता ही है। तो चलो अब बात कर लेते हैं सीजन वन के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बेब्लेड के बारे में, क्योंकि ये है शू का नाइटमेयर लॉस्ट लॉन्गिनस। सो अब इस बे को मैंने नंबर वन प्लेस पर इसलिए रैंक किया है क्योंकि यही था बेब्लेड बर्स्ट की फ्रेंचाइजी का सबसे पहला लेफ्ट स्पिनिंग बे। प्लस इसकी लेयर में मेटल भी देखने को मिलता है एंड यही पहला बे था जिसकी लेयर में तुम्हें मेटल देखने को मिलता है। साथ ही साथ इसकी लेयर के टीथ काफी ज्यादा अच्छे हैं एंड इसी के साथ साथ इसकी डिस्क अगेन मैं कहूंगा नॉर्मल सी है। प्लस जो इसका स्पाइरल ड्राइवर है वो उस टाइम पर उतना ज्यादा तो अच्छा नहीं था, बट लॉस्ट लॉन्गिनस की लेयर के साथ काफी अच्छा कॉम्बिनेशन बनाता था क्योंकि इसकी लेयर काफी ज्यादा हैवी थी, जिसकी वजह से मतलब तुम जानते ही होगे जो भी जितना ज्यादा हैवी होता है वो उतना ही ज्यादा देर तक स्पिन करता है। तो इसकी वजह से जो स्पाइरल ड्राइवर का स्टेमिना लूज वाली प्रॉब्लम थी वो उस टाइम पर इतना बड़ा इशू नहीं था क्योंकि उस टाइम पर जो बाकी बेस थे वही खुद काफी कम टाइम तक स्पिन करते थे। प्लस जो लॉस्ट लॉन्गिनस है वो पहला लेफ्ट स्पिनिंग बे है, तो उसकी वजह से उसे स्पिन इक्वलाइजेशन का भी फायदा मिलता था, सिंस उस टाइम पर जितने भी बाकी बेस थे वो सभी राइट स्पिन बेस थे। प्लस इसकी लेयर में मेटल होने की वजह से जो इसके अटैक होते थे वो लाइक सबसे ज्यादा पावरफुल हिट्स होते थे। सो इन सभी चीजों की वजह से Lost Longinus clearly season one का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बे बन जाता है। सो यही थी आज की video top five strongest season one beys के बारे में। एंड तुम्हें ये वीडियो कैसी लगी एंड तुम्हारी क्या रैंकिंग्स होंगी सीजन वन के बेस के बारे में, कि लाइक तुम किस बे को नंबर वन प्लेस पर रैंक करते हो, किस बे को लास्ट प्लेस पर रैंक करते हो, तो अपनी रैंकिंग्स कमेंट करना मत भूलना। प्लस अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई है या इस वीडियो से कुछ भी नया जानने को मिला है तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो, लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड मैंने अपना एक शॉर्ट्स चैनल भी बनाया है उसे भी तुम चेकआउट कर सकते हो, उसकी लिंक भी तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर तुम्हारा कोई टॉपिक है जिसपे तुम चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊं तो अपने उस टॉपिक को कमेंट कर देना, मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द उस टॉपिक के ऊपर वीडियो लेके आ पाऊं। बट अभी के लिए तुम मेरे मेन चैनल एंड मेरे एक्स्ट्रा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, तो इसलिए subscribe now. Thanks for watching.